Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करने वाले हैं। अब I know <laughs> कि इस प्लेलिस्ट को मैंने लास्ट ईयर स्टार्ट किया था और दिसंबर में जा कर के मैंने इस प्लेलिस्ट को पॉज कर दिया था। पॉज करने का रीज़न मैंने आपको कई बार बताया कि मैंने एक mentorship program स्टार्ट किया था और उस प्रोग्राम को रन करने में मेरा इतना टाइम एंड फोकस चला जा रहा था कि I was not able to shoot videos in this particular playlist और मैं क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहता था। So that's why I decided कि कुछ दिनों के लिए I pause this Deep Learning playlist. So अभी वो जो हमारा बैच है mentorship program का वो ख़त्म होने वाला है और मुझे थोड़ा सा टाइम मिला एंड uh, मुझे लगा कि I should go back and I should start creating videos in this playlist because I will be very honest, मुझे पिछले सात महीनों में इतने सारे ईमेल्स आए हैं, इतने सारे मैसेजेस आए हैं ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स और इतने सारे कमेंट्स आए हैं आप लोगों की तरफ से कि sir please continue the Deep Learning playlist, कि मैंने आपको जैसा बताया मेरी आत्मा पे एक बोझ बन गया था और अब मैंने यही डिसाइड किया है कि गोइंग फॉरवर्ड टाइम निकाल करके I will complete this playlist as soon as possible, जितना भी टाइम मुझे मिलता है। सो स्टार्ट रिज्यूम कहाँ से कर रहे हैं वो एक बार क्लैरिफाई कर देते हैं। सो, अगर आप प्लेलिस्ट को देख रहे होगे, टच में होगे, तो आपको पता होगा कि जो लास्ट टॉपिक हमने कवर किया था वो था रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क RNN, और वो हमने अच्छे से कंप्लीट कर लिया था और उसके बाद फिर पॉज कर दिया था मैंने। तो हम लोग एग्जैक्टली उसी पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और अब हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो है LSTM, Long Short Term Memory. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनफैक्ट इस टॉपिक के बारे में मुझे आपको दो बातें बतानी है। आ, पहली बात कि इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है इंडस्ट्री में, आ, बहुत यूज़ होता है। एंड नॉट ओनली दैट, जो आज की डेट में आप ये फेमस चीज़ें सुन रहे हो, chat G P T, L L Ms, transformers, attention, ये सारी चीज़ों का जो फाउंडेशनल स्टेप है वो R N N, L S T M से ही होके गुजरता है। तो अगर आपको एल एल एम्स के बारे में समझना है तो आपको एल एस टी एम्स के बारे में पता होना चाहिए। तो उस हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड सेकेंड जो चीज़ मुझे आपको बतानी है LSTM के बारे में वो ये है कि it is a difficult topic. मतलब I will be honest, I guess आप लोगों में से बहुत लोगों को पता भी होगा इस बारे में कि LSTM को जनरली लोग as a difficult topic label करते हैं। उसका रीज़न ये है कि not only LSTMs में क्या चल रहा है ये समझना डिफ़िकल्ट है, बट अगर आपको वो समझ में आ भी जाता है कि चीज़ें काम कैसे कर रही हैं, आपको ये समझ नहीं आता कि चीज़ें काम क्यों कर रही हैं। एंड दैट इज़ वाई मैंने डिसाइड किया है कि मैं LSTMs को चार वीडियोस में कवर करूँगा, ठीक है। सो जो पहला वीडियो होगा, जो कि यही वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग LSTM का व्हाट पढ़ेंगे। व्हाट का मतलब LSTM होता क्या है, सिंपल आइडिया डिस्कस करेंगे। सेकेंड वीडियो में हम लोग LSTM का हाउ पढ़ेंगे कि LSTM काम कैसे करता है, उसका आर्किटेक्चर क्या है, उसके पीछे का मैथमेटिक्स क्या है। और जब हम ये दोनों चीज़ें समझ जाएंगे तो फिर थर्ड वीडियो में हम LSTM का वाई पढ़ेंगे कि चीज़ें काम क्यों कर रही हैं, ठीक है। और फाइनली जब ये तीनों चीज़ें हम समझ चुके होंगे, हम फोर्थ एक प्रैक्टिकल कोड, एक छोटा प्रोजेक्ट लेके बनाएंगे यूजिंग LSTM। एंड मुझे लगता है कि अगर आप ये चारों वीडियोस अच्छे से देख लोगे तो फिर मोस्ट लाइकली आपको LSTM अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो, अ, अभी मैं फ्रीक्वेंसी बहुत गारंटी नहीं कर सकता कि मैं अगला वीडियो कितनी जल्दी डाल पाऊँगा। I will try my level best, but, uh, मैंने आपके साथ रोड मैप शुरू कर दिया, शेयर कर दिया है। अब गोइंग फॉरवर्ड हम लोग ट्राई करेंगे जल्दी से जल्दी इस प्लेलिस्ट को कंप्लीट करने का। सो आई होप ये पूरा इंट्रोडक्शन आपको समझ में आ गया। Now let's start the video. So guys, काफ़ी दिन हो गए हैं तो एक छोटा सा Recap ले लेते हैं सो that आपके लिए भी आसान हो जाए। तो अगर आपको याद होगा, इस प्लेलिस्ट की शुरुआत हमने की थी ANN से, और ANN आपको पता ही होगा बहुत सिंपल एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर होता है जहाँ पर आपके पास इनपुट लेयर्स होते हैं। एक्चुअली सिर्फ एक इनपुट लेयर होता है, मल्टीपल हिडन लेयर्स होते हैं और फिर एक आउटपुट लेयर होता है, और ये पूरा का पूरा फुली कनेक्टेड होता है लाइक दिस। अब इस आर्किटेक्चर की जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ये आर्किटेक्चर सीक्वेंशियल डेटा हैंडल नहीं कर पाता। सीक्वेंशियल डेटा मतलब टेक्सचुअल डेटा या फिर टाइम सीरीज बेस्ड डेटा, जहाँ पर भी क्रोनोलॉजी मैटर करती है, पुराने पॉइंट्स आगे वाले पॉइंट्स को, अ, इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। उस तरह के सिनेरियो में आपका ANN काम नहीं करता, और मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया था क्यों। एक बड़ा रीज़न ये है कि लेट्स से आपके पास एक टेक्स्ट है, hi my name is Nitish. अब लेट्स से मुझे इसके ऊपर सेंटिमेंट एनालिसिस करना है। आई नो यहाँ पर कुछ सेंटिमेंट एनालिसिस होगा नहीं, बट लेट्स से मुझे पता करना है ये सेंटिमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है।
तो ऑब्वियसली ये पता करने के लिए आपको इस सेंटेंस का मीनिंग समझना पड़ेगा, ठीक है, सिमेंटिक मीनिंग समझना पड़ेगा, और उसके लिए ज़रूरी है कि ये वर्ड्स जिस ऑर्डर में आ रहे हैं उनको आप सही से स्टडी करो। But the problem with R N N is कि आप सबसे पहले इस पूरे सेंटेंस को वेक्टर्स में कन्वर्ट करोगे, विच इज़ बेसिकली नंबर्स, और पूरे के पूरे सेंटेंस को एक साथ इस न्यूरल नेटवर्क में भेज दोगे। अब जब आप एक ही साथ पूरे के पूरे सेंटेंस को भेजोगे तो फिर कौन, कोई वर्ड पहले है या कोई वर्ड, वर्ड बाद में है, ये इस चीज़ का कोई मीनिंग नहीं रह जाता। और फिर यहीं से हमने डिस्कशन स्टार्ट किया था आर एन एन का, ठीक है। आर एन एन इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है बिकॉज आर एन एन एक कॉन्सेप्ट लेके आता है जिसको हम बोलते हैं स्टेट। फिलहाल एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं ये जो ए एन एन का आर्किटेक्चर है इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखता हूँ। This is the simplified form, this is X, this is H as an output, और ये आपका, आ, बीच के लेयर्स हैं, ठीक है, this is a hidden layer, ठीक है। अब इसी में आर एन एन ने क्या इंप्रूवमेंट किया, उसने बोला कि हम लोग भी सिमिलर आर्किटेक्चर यूज करेंगे जो ए एन एन में है, बट हम इसमें एक स्टेट का कॉन्सेप्ट लेके आएंगे। और स्टेट का कॉन्सेप्ट का मतलब ये होता है, मतलब ये हुआ कि आपका हर हिडन यूनिट खुद ही को फीडबैक देगा और बाकियों को भी फीडबैक देगा in the next time step. So basically आप क्या करोगे, सबसे पहले तो एक बार में एक ही वर्ड को एज इनपुट भेजोगे, राइट। मतलब होगा क्या, जब आप इसको अनरोल करोगे टाइम में तो सबसे पहले आप अपना पहला वर्ड भेजोगे हाई, और यहां से like this is time step equal to one, तो आप यहां से एच टी भेजोगे, ठीक है। एच टी मतलब H zero, I am sorry H zero. इससे आपको एच वन मिलेगा जो आपके अगले स्टेट के लिए, जब आप अपना सेकंड वर्ड भेज रहे हो माई, उसके लिए इनपुट का काम करेगा। यहां से आपको एच टू मिलेगा जो आपके अगले स्टेप के लिए विच इज नेम के लिए इनपुट का काम करेगा। फिर एच थ्री, यहाँ पे आप एज भेज रहे हो, यहाँ से एच फोर, यहाँ पे आप नितिश भेज रहे हो, और फाइनली यहाँ पे आपको आपका आउटपुट मिलता है। That is how R N Ns work, ठीक है। ये मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया है, बट अब यहां से मेन डिस्कशन हमारा स्टार्ट होता है। So R N Ns in theory they work well, अच्छे से काम करते हैं, बट प्रॉब्लम्स तब आने लगती है जब आपके पास ये जो सीक्वेंस है, ये जो सेंटेंस है, इसका लेंथ बड़ा हो जाता है। जैसे कि यहां पर फाइव वर्ड्स हैं, व्हाट इफ यहां पे फिफ्टी वर्ड्स हों, ठीक है। और अब आपको लाइक एकदम शुरू वाले वर्ड से रिलेटेड कुछ डिसीजन मेकिंग करनी है। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि मान लो आपके पास ये सेंटेंस है, आ, मैंने जो एग्जांपल दिया था, Maharashtra is a beautiful state, ठीक है, the language spoken there is, अब यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक है, ये आपके न्यूरल नेटवर्क को प्रेडिक्ट करना है। तो आप क्या कर रहे हो, ये महाराष्ट्र सबसे पहले भेज रहे हो, फिर इज भेज रहे हो, फिर ए भेज रहे हो, इस तरीके से आप आगे आगे भेजते जा रहे हो। तो इवेंचुअली यहाँ पर क्या आएगा, ये एक्चुअली सबसे पहले वर्ड पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर ही आपको उस जगह का नाम पता है महाराष्ट्र, तो ऑब्वियसली यहाँ पे मराठी आएगा। और आर एन एन्स ये प्रिडिक्शन कर पाएंगे बिकॉज ये जो सेंटेंस है ये इतना बड़ा नहीं है। बट अगर आप सेंटेंस थोड़ा बड़ा कर दो, जैसे कि Maharashtra is a beautiful state, it has got 25 cities, it has got beautiful vegetations and forest and whatever, so the capital city is Mumbai, और फिर लास्ट में आप बोल रहे हो the language spoken there is fill in the blank question mark. So अब सिंस ये सेंटेंस बड़ा हो गया, ये पूरा का पूरा जो आपका सीरीज है जो अनरोल कर रहे हो आप आर एन एन को, ये टाइम स्टेप्स बढ़ गए। अब अगर ये लास्ट वाला वर्ड एकदम शुरू वाले वर्ड पे डिपेंड कर रहा है तो अब आपका आर एन एन में भी हो सकता है नहीं बता पाए कि यहाँ पे मराठी आए, बिकॉज वो ऑलरेडी भूल चुका है कि महाराष्ट्र वॉज द टॉपिक, ठीक है। और ऐसा इसलिए होता है बिकॉज मैंने बहुत डिटेल में आपको जस्ट इसका पिछला वीडियो अगर आप देखोगे तो मैंने समझाया था कि यहाँ पर एक मैथमेटिकल इशू है जिसको हम बोलते हैं vanishing slash exploding gradient problem, ठीक है। बेसिकली अगर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है ये पूरा चेन, तो यहाँ पर जो प्रिडिक्शन होना है वो शुरू वाले इनपुट्स को भूल चुका होता है, एंड दैट इज़ वाई ये शुरू वाले इनपुट्स का दूर वाले प्रिडिक्शंस पे ज़्यादा असर नहीं रहता है, ज़्यादा से पास वाले इनपुट्स का रहता है, ठीक है। बेसिकली गजनी का आमिर खान जैसा बिहेव करेगा, अभी की बातें याद रहेंगी, पुरानी बातें भूल चुके हो, ठीक है। तो this is the problem that R N N faces. और मैंने इसका बहुत अच्छा एक आपको मैथमेटिकल इंट्यूशन भी दिया था, पूरा डेरिवेटिव्स निकाल करके, आप चाहो तो देख सकते हो। तो यहाँ से अब कहानी शुरू होती है LSTM की। अभी तक जो भी मैंने आपको बोला वो सब कुछ काइंड ऑफ एक फ्लैशबैक स्टोरी चल रही थी। अब यहाँ से LSTMs स्टार्ट होते हैं। LSTMs का ओरिजिन हुआ ही इसीलिए because RNNs were not able to handle long sequences.
Because of the vanishing exploding gradient problem. ठीक है, तो अब मैं आपको एक Intro काइंड ऑफ दूंगा कि LSTMs क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। चलो गाइज, यहाँ से अब वीडियो का मेन पार्ट स्टार्ट होता है। मैं अब आपको समझाने वाला हूँ LSTM का Core Idea. Core Idea का मतलब मैं सबसे जो सिंपलेस्ट वर्जन है LSTM का वो आपको समझाने की कोशिश करूँगा। देखो, मैं आपको एक बात पहले से बता देता हूँ और बहुत लोगों को ये बात पहले से पता भी होगी कि LSTMs are a difficult topic. मतलब किसी ने भी अगर LSTM को पढ़ा होगा वो आपको एक बात एकदम ऑनेस्टली बोलेगा कि यार LSTM को समझना थोड़ा डिफिकल्ट है। बट गेस what, अगर आप Core Idea अच्छे से समझ जाते हो तो LSTMs को समझना भी आसान हो जाता है। So trust me when I say this कि अगला पंद्रह मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है आपका अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए। सो प्लीज़ I request कि आप फोकस करो। अब कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए मैंने RNN जिस तरीके से काम करता है उसको यहाँ पे लिख रखा है। मैंने आपको काउंटलेस टाइम समझा रखा है कि RNNs कैसे काम करते हैं, टाइम बाय टाइम कैसे अनफोल्ड होते हैं और इन्फॉर्मेशन कैसे आगे मूव करता है। ये सब कुछ हमें ऑलरेडी आता है। ठीक है, अब मैं आपको समझाऊंगा कि LSTMs का Core Idea क्या है यूजिंग दिस स्ट्रक्चर। कैसे समझाऊंगा? बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से। मैं आपके सामने एक कहानी रखूंगा। I am going to tell you a story, और आपका काम है कि आपको उस कहानी को सुनना है और ये बताना है कि वो कहानी अच्छी है या बुरी है। सो सिंपल वर्ड्स में अगर बोला जाए तो आपको एक Deep Learning neural network की तरह बिहेव करना है और आपको जो टास्क मिला है वो टेक्स्ट क्लासिफिकेशन का है। आपका आंसर शुड बी येस और नो। येस मतलब अच्छी कहानी, नो मतलब खराब कहानी। तो शुरू करें कहानी, चलो लेट्स स्टार्ट। सो कहानी बहुत पुरानी है, अराउंड थाउजेंड ईयर्स पुरानी। There was a state in India called Pratapgarh. ठीक है, आप बहुत अप्रिशिएट कर पाओगे मुझे क्योंकि मैं ऑन द गो कहानी बना रहा हूँ। So there was a state called Pratapgarh. ठीक है, प्रतापगढ़ में there was a king called Vikram. अब विक्रम के बारे में क्या ही बोलूँ मैं। Vikram was very very powerful, like very powerful, and not only powerful, he was very kind और अपनी प्रजा से बहुत अटैच्ड था। In short he was a very very good king. ठीक है, सब कुछ अच्छा चल रहा था, उसका जो प्रतापगढ़ पूरा स्टेट था, it was happy, everything was going nice. But then suddenly से एक दिन एक नेबरिंग कंट्री का किंग था एक्स वाई जेड, उसने प्रतापगढ़ पे अटैक कर दिया।
एंड भयानक वॉर हुआ। विक्रम बहुत ब्रेवरी के साथ लड़ा एंड गेस व्हाट, उसने एक्स वाई जेड को हरा दिया। बट अनफॉर्चुनेटली इस वॉर में विक्रम डाइड। बहुत ही ख़राब लग रहा है, बट या Vikram died. And suddenly से सब कुछ बहुत ख़राब हो गया, सभी लोग दुख मनाने लग गए। जो भी है, धीरे धीरे कहानी आगे बढ़ी। कुछ सालों बाद विक्रम का जो बड़ा बेटा था, Vikram junior, he became the king. और बहुत विक्रम जूनियर जो था वो विक्रम की तरह था। इनफैक्ट लोग यहाँ तक बोलते थे कि हर क्वालिटी जो विक्रम के अंदर थी विक्रम जूनियर में वो 1.5 टाइम्स थी। मतलब और ज़्यादा पावरफुल और ज़्यादा अटैच्ड अपनी जनता से, बहुत ही सही राजा उनको दोबारा मिल गया। But guess what, Vikram junior के दिमाग में एक ही चीज़ चलते रहती थी कि उसको अपने बाप का बदला लेना है, एक्स वाई जेड को मारना है। एंड गेस व्हाट, जैसे ही विक्रम जूनियर 20 साल का हुआ और उसको लगा कि अब उसके पास वो पावर है, उसने एक्स वाई जेड के ऊपर अटैक कर दिया। और भाई साहब क्या लड़ाई हुई है, भयानक लड़ाई हुई, और एक्स वाई जेड ने फिर से विक्रम जूनियर को भी मार दिया। So Vikram junior also died. है ना, बहुत ट्विस्ट एंड टर्न्स है कहानी में। और फिर से सब कुछ खराब हो गया। But guess what, Vikram junior का भी एक बेटा था, विक्रम सुपर जूनियर। और विक्रम सुपर जूनियर एक्चुअली ना अपने बाप के जैसा था ना अपने दादा के जैसा था, विच मीन्स ये बहुत स्ट्रांग नहीं था, but he was very smart. बचपन से ही थोड़ा out of the box thinking और अलग तरीके से अप्रोच करना चीज़ों को उसकी पहचान थी। And when he became the king, तो उसके मन में सिर्फ एक ही बात थी कि उसको अपने बाप का, दादा का, सबका बदला लेना है इस एक्स वाई जेड से। और जिस दिन वो 15 साल का हुआ, उसने एक्स वाई जेड पे अटैक कर दिया। एक्स वाई जेड ने उसको बहुत बुरी तरह डोमिनेट किया और ऐसा लगा कि विक्रम सुपर जूनियर भी मर जाएगा। But guess what, Vikram super junior ने अपना दिमाग लगा करके एक्स वाई जेड को मार दिया। एंड इस तरीके से उसने अपने बाप का और दादा का बदला लिया। And this is the story guys, this is the story. तो सबसे पहले I would like you to appreciate me कि मैंने रियल टाइम में इतनी शानदार कहानी बना दी। और अब आपका काम है कि आप बताओ कि आपको ये कहानी अच्छी लगी या बुरी लगी। आपके हिसाब से ये कहानी अच्छी है या फिर बुरी है।
गेस व्हाट, आपका आंसर मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि जब मैंने आपसे ये सवाल पूछा कि ये कहानी अच्छी लगी या बुरी लगी, तो आपने डिसाइड कैसे किया? इस चीज़ में छुपा हुआ है LSTM का Core Idea. मैं आपको बताता हूँ कि आपके दिमाग ने कैसे डिसाइड किया। तो होता क्या है कि जब आपको कभी भी सीक्वेंशियल डेटा मिलता है आपके दिमाग को, एक सीक्वेंशियल डेटा लाइक कहानी, एक शो, एक मूवी, तो आपका दिमाग उसको वर्ड बाय वर्ड बेसिस पे प्रोसेस करता है। सबसे पहले उसने प्रोसेस किया, बहुत पुरानी कहानी है, प्रतापगढ़ की कहानी है, विक्रम वहाँ का राजा था। आप वर्ड बाय वर्ड प्रोसेस कर रहे हो इस पूरी कहानी को, एंड साथ ही साथ आप दो तरह के कॉन्टेक्स्ट मेंटेन करते हो। एक कॉन्टेक्स्ट को बोला जाता है शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट और दूसरे को बोला जाता है long term context. Short term context क्या है कि जो अभी कहानी में चल रहा है वो यहां पे आ जाएगा। सो जब मैंने आपको बोला कि बहुत पुरानी कहानी है, लगभग हजार साल पुरानी, तो ये पूरी चीज शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट में थी। और फिर क्या होता है कि आपका दिमाग पूरे टाइम शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट से लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट बनाने की कोशिश करता है। वो सोचता है कि अभी जो चल रहा है कहानी में, तुम्हें क्या लगता है कि उनमें से कौन सी चीज़ें लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपके दिमाग को लगा कि यार ये जो नंबर थाउजेंड है ना, कि ये हज़ार साल पुरानी कहानी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट के लिए, बिकॉज हो सकता है पूरी कहानी एकदम उसी हिसाब से चले। हज़ार साल पुरानी कहानी है मतलब लड़ाई होगी तो बंदूक तो यूज़ नहीं होंगे, तलवार यूज़ होगा, तो ये लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट में जाना चाहिए। फिर बात आई प्रतापगढ़ की, तो आपको फिर से लगा कि यार प्रतापगढ़ के बैकग्राउंड में है, हिस्ट्री की कहानी में ज्योग्राफी तो बहुत मैटर करता है, तो आपने प्रतापगढ़ को भी यहाँ पे डाल दिया। फिर बात आई विक्रम की, तो विक्रम के बारे में जब मैंने बोला कि भाई बहुत पावरफुल है, बहुत ही काइंड है, तो आपको लगा कि यार ये मेरा हीरो तो नहीं है कहानी का, हीरो तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है कहानी के लिए, तो आपने विक्रम को यहाँ पे डाल दिया। फिर मैंने आपको बोला कि लेकिन एक्स वाई जेड आ गया और एक्स वाई जेड से लड़ाई हो गई, तो एक्स वाई जेड भी आपको लगा कि यार ये विलन है, ये भी इंपॉर्टेंट होगा, आपने एक्स वाई जेड को भी यहाँ पे डाल दिया। बट फिर मैंने जब लड़ाई को डिस्क्राइब किया और मैंने बोला कि गेस व्हाट, विक्रम मर गया, तो आई रियल यू रियलाइज्ड कि यार guess what, maybe Vikram is not the hero because he has died, तो आपने उसको हटा दिया लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट से। फिर आया विक्रम जूनियर जूनियर, तो विक्रम जूनियर जूनियर के बारे में जब मैंने बोला कि ये तो अपने बाप से भी ज़्यादा पावरफुल है, तो आपको लगा कि यार maybe he is the hero, तो आपने विक्रम जूनियर को लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट में ऐड कर दिया। अब कहानी आगे बढ़ रही है विक्रम जूनियर को पकड़ के, फिर से लड़ाई हुई, बट फिर से विक्रम जूनियर मारा गया। एंड फिर आपके दिमाग ने रियलाइज़ किया कि shit, maybe Vikram junior is also not our hero, X Y Z अभी भी मेरा विलन है बट विक्रम जूनियर मेरा हीरो नहीं है। फिर आया विक्रम सुपर जूनियर, और आपने फिर विक्रम सुपर जूनियर को भी यहाँ से लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट में डाला और guess what, Vikram super junior ने फाइनली एक्स वाई जेड को मार डाला, तो आपने उसको लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट से नहीं हटाया। एंड इवेंचुअली जब आपसे पूछा गया कि बताओ भाई कहानी अच्छी है कि नहीं, आप इस लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट में जा करके डिसाइड किए कि यार अच्छी लगी कहानी या बुरी लगी कहानी। तो this is how your mind is deciding sequential data के ऊपर प्रोसेसिंग कैसे करना है। अब एक काम करते हैं, वापस आते हैं आरएनएन के पास और सोचते हैं कि क्या आरएनएन के पास ये कैपेबिलिटी है। सो अगर आप ध्यान से आर्किटेक्चर देखो तो you would realise कि आरएनएन के पास स्टेट मेंटेन करने का, मेमोरी रख पाने का, चीज़ों को याद रख पाने का सिर्फ एक ही तरीका है और वो है ये line. This is the only path through which you are able to retain information about past data. अब इसी सिंगल लाइन के ऊपर प्रेशर है लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट मेंटेन करने का और इसी के ऊपर जिम्मेदारी है शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट मेंटेन करने का। एंड गेस व्हाट, हमने पढ़ा है लास्ट वीडियो में कि मैथमेटिकली पॉसिबल नहीं हो पा रहा कि आप एक ही इस सिंगल लाइन के ऊपर, इस सिंगल वेरिएबल के ऊपर शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट को भी रख पाओ और लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट को भी रख पाओ। And guess what, short term context dominate कर जाता है, तो इवेंचुअली यहाँ पर शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट वाली चीज़ें रहती हैं। आप ऐसे समझो कि बेसिकली ये एक ऐसा बंदा है जो सिर्फ अभी की बात है, जो उसने सबसे रीसेंट में सुनी है वो उसके ध्यान में है, बहुत पुरानी बात भूल गया। ऐसे बंदे को अगर आप एक सीरीज दिखाने जाओगे नेटफ्लिक्स पे तो उसको सबसे रीसेंट वाले एपिसोड्स याद रहेंगे कि हाँ हाँ कुछ विक्रम सुपर जूनियर की बात हो रही है, बट वो भूल चुका होगा कि विक्रम उसका दादा भी था, राइट। तो this is the problem with R N N. और यही हमारे कंप्यूटर साइंटिस्ट लोगों ने रियलाइज़ किया कि यार हमारे पास कोई मैकेनिज्म नहीं है ये दोनों कॉन्टेक्स्ट रिटेन कर पाने का। तो that's when they decided, they thought कि व्हाट इफ हम एक और पाथ मेंटेन करें, एक और पाथ मेंटेन करें। सो इस नीचे वाले पाथ में हम शॉर्ट टर्म मेमोरी रखें जो मुझे जस्ट अभी इनपुट में मिल रहा है, और इस ऊपर वाले पाथ में मैं लॉन्ग टर्म मेमोरी रखूं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि कोई चीज अगर फर्स्ट स्टेप में ही पता चला कि इंपॉर्टेंट है तो वो एंड तक पहुंच जाएगी, आउटपुट तक, अगर उसको हटाया नहीं जाता लॉन्ग टर्म मेमोरी से। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। सो मान लो हमने सबसे पहले बात शुरू की, एक सेंटेंस दे रहा हूँ मैं आपको कि Ankita is a great girl.
ठीक है, अब अगला सेंटेंस में मुझे बताना है कि वो स्टेट टॉपर है, तो मुझे एक प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा। So I can either use she और ही, बट सिंस मुझे पता है कि अंकिता एक बंदी है तो फिर आई वुड यूज शी। तो जैसे ही ये स्टेटमेंट मुझे मिलेगा कि Ankita is a great girl, ये पूरा सेंटेंस मुझे जैसे ही मिल रहा है, तो automatically short term memory long term memory को बताएगा कि देखो बॉस, अंकिता एंड गर्ल ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं लॉन्ग टर्म कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, तो तुम इसको लेके आगे बढ़ो, ठीक है। और आगे इसके बेसिस पे डिसाइड करना आउटपुट क्या देना है, ही देना है या शी देना है, ठीक है। टेक्स्ट ऐसे ऐसे आगे बढ़ा और इवेंचुअली आगे जाकर के किसी ने फिर सेंटेंस में लिख दिया कि Nitish is a YouTuber, and now Nitish के बारे में बात हो रही है कि he has made several videos on data science. तो अगेन प्रोनाउन क्या यूज करना है, अब प्रोनाउन क्या यूज करना है, शी या ही? ऑब्वियसली ही। तो इस पॉइंट पे जहां पे नितिश आया सिस्टम में, तो वहां पे हमने क्या किया, हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी से अंकिता को हटा दिया, गर्ल को हटा दिया और नितिश को ऐड कर दिया और मे बी बॉय को ऐड कर दिया। अब आगे मुझे ही यूज करना है या शी यूज करना है, मैं फिर से लॉन्ग टर्म मेमोरी से पूछ रहा हूं। तो this is the core idea of LSTM। LSTM में आप यही करते हो कि आप अपने शॉर्ट टर्म वाले पाथ के अलावा एक लॉन्ग टर्म मेमोरी वाला पाथ भी इंट्रोड्यूस कर देते हो। तो जब भी आपके करंट इनपुट के बेसिस पे आपको लगता है कि यार ये चीज़ लॉन्ग टर्म के लिए इंपॉर्टेंट है, आप उस चीज़ को उठा करके लॉन्ग टर्म वाले चेन पे डाल देते हो, और वो उस चेन पे तब तक रहता है जब तक वापस उसको हटा नहीं दिया जाता। अगर आप उसको नहीं हटाओगे तो वो एकदम एंड तक पहुंच जाएगा, कितनी भी लंबी ये चेन हो वो एंड तक पहुंच जाएगा। And this is the main idea behind LSTM, ठीक है। सो अगर मैं आपको एक समरी डायग्राम में दिखा पाऊं तो मैंने आपको बताया था कि आर एन एन्स ऐसे दिखते हैं, यहां से आप इनपुट भेज रहे हो, यहां से आप आउटपुट रिसीव कर रहे हो, एंड बीच में इस जगह पे आप एक स्टेट मेंटेन कर रहे हो। जो LSTM है वो बहुत सिमिलर है, there are only two major differences. So पहला डिफरेंस क्या है मैं आपको बताता हूं। सो दिखाई बेसिकली सिमिलर ही दे रहा है, यहां पर भी ये वाला स्टेट है, बट इसके साथ साथ एक और स्टेट है। आई गेस आप समझ पा रहे हो, ये वाइट वाला है शॉर्ट टर्म मेमोरी और ये ग्रीन वाला है लॉन्ग टर्म मेमोरी। तो this is the first difference. मैंने बोला दो डिफरेंसेस हैं, this is the first difference कि आप एक पाथ के बदले दो पाथ लेके चल रहे हो। This is the first and the biggest difference. By the way LSTM के कॉन्टेक्स्ट में इसको सेल स्टेट बोला जाता है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। और दूसरा जो डिफरेंस है ना वो है आर्किटेक्चर का, मतलब इस सेल के अंदर क्या है। आरएनएन में इसके अंदर एक सिंपल आर्किटेक्चर है, बट यहां पर काफी एक डिफिकल्ट आर्किटेक्चर है। क्यों है वो डिफिकल्ट आर्किटेक्चर, मैं आपको बताता हूं। बिकॉज आपको एक चीज और करनी है, आपको सिर्फ शॉर्ट टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी नहीं रखना है, आपको इन दोनों के बीच में बात करवानी है। समझ रहे हो ना? अगर शॉर्ट टर्म मेमोरी को लगेगा कि कुछ नया इंपॉर्टेंट आया है तो वो लॉन्ग टर्म मेमोरी को बताएगा। अगर उसको लगेगा कि कोई चीज़ को हटाना है लॉन्ग टर्म मेमोरी से तो वो बात करेगा। तो आपको इस शॉर्ट टर्म मेमोरी और इस लॉन्ग टर्म मेमोरी के बीच में बात करवानी है। तो वो बात करवाने के लिए आपको यहाँ पर अंदर में एक difficult sort of architecture use करना पड़ता है इस मैकेनिज्म को हैंडल करने के लिए, इस कम्युनिकेशन को चलाने के लिए, communication between short term memory and long term memory. तो अगर आपसे कोई पूछ ले इस पॉइंट पे कि यार बताओ आरएनएन और LSTM में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है, तो आप यही बोलोगे कि दो डिफरेंसेस हैं। पहला डिफरेंस ये है कि आप दो स्टेट्स लेके चल रहे हो, एक शॉर्ट टर्म स्टेट, एक लॉन्ग टर्म स्टेट। और दूसरा आर्किटेक्चर थोड़ा डिफिकल्ट है बिकॉज आप एक कॉम्प्लेक्स सी चीज़ करने की कोशिश कर रहे हो, और वो क्या है कि आप शॉर्ट टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी के बीच में कम्युनिकेशन स्टैब्लिश कर रहे हो। उसके लिए आपको थोड़े से आर्किटेक्चरल चेंजेस लाने पड़ते हैं। तो अब नेक्स्ट मैं आपको कुछ आर्किटेक्चरल चेंजेस दिखाऊंगा जो आरएनएन और LSTM को डिफ्रेंशिएट करते हैं। सो गाइज, टाइम आ गया है जहाँ पर मैं आपके सामने रिवील करने वाला हूँ LSTM का आर्किटेक्चर। सो इंटरनेट पे एक बहुत ही वेल रिटन ब्लॉग है, वहाँ से मैंने ये डायग्राम्स उठाए हैं। उस ब्लॉग का लिंक मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। बट जो भी है, ऊपर जो आपको दिखाई दे रहा है वो आरएनएन है और नीचे जो आपको दिखाई दे रहा है वो LSTM है। और सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि डरो मत, सिर्फ दो चीज़ें देखो जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई, दो चेंजेस जो आरएनएन और LSTM में है, दो सबसे बड़े डिफरेंसेस। सो सबसे पहला जो डिफरेंस है वो आपको दिखाई देगा कि RNN is just maintaining this single state, ठीक है। वेर एज अगर आप LSTM की बात करो तो यहाँ पर ये नीचे वाली लाइन जो है ये आपका शॉर्ट टर्म मेमोरी लेके चल रही है और ऊपर से भी एक लाइन गुजर रही है और ये आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी लेके आगे बढ़ रही है। सबसे पहली चीज़ तो आई गेस ये आप ऑब्जर्व कर पा रहे हो। दूसरी बहुत बड़ी चीज़, अगर आप आर्किटेक्चर देखो तो this is the architecture of RNN। कितना सिंपल है, वेयर एज अगर आप फोकस करो LSTM के ऊपर तो you would see कि यार कुछ बहुत ही कॉम्प्लेक्स सा यहाँ पे चल रहा है। डोंट वरी, अभी मैं डिटेल्स में नहीं जाऊँगा, मैथ्स नहीं पढ़ाऊँगा, जस्ट आपको ऑब्जर्व करना है कि हाँ यार यहाँ पर जो है उसके कंपैरिजन में तो कुछ बहुत ही डिफ़िकल्ट सा है। बट ये डिफ़िकल्ट वाली चीज़ क्यों है मैंने आपको बता दी है, so that long term memory और शॉर्ट टर्म मेमोरी आपस में कम्युनिकेट कर पाएँ। ये जो पूरा का पूरा आपको ये डिज़ाइन दिखाई दे रहा है, ये सर्किट दिखाई दे रहा है, जो भी आप बोल लो, ये सिर्फ इसलिए है सो that आप इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन करवा पाओ। कैसे, अगले वीडियो का टॉपिक है, बट मैं फिर भी आपको एक लेवल ऑफ सिंप्लीफिकेशन दे सकता हूँ। इस पूरी सी जो डिफ़िकल्ट चीज़ है इसको आप एक्चुअली सिंप्लीफाई कर सकते हो। सो ये जो अंदर जो चीज़ें हैं ये एक्चुअली LSTM में इनको गेट्स बुलाया जाता है, और प्रिसाइजली LSTM में तीन गेट्स होते हैं, ठीक है। सो अगर आप अपने इस पूरे आर्किटेक्चर को थोड़ा सा ब्रेक करो, एक यहाँ पर ब्रेक करो, एक यहाँ पर ब्रेक करो, ठीक है। तो ये जो पार्ट है ना, आ, मैं थोड़ा कलर करता हूँ, ये जो पार्ट है ये पहला गेट है और इसको बुलाया जाता है इनपुट गेट, ठीक है। फिर ये जो दूसरा गेट है ना, इसको बुलाया जाता है, आई एम सॉरी <laughs> मैंने गलत लिख दिया, आ, मैंने गलत लिख दिया, माय बैड। इसको बुलाया जाता है फॉरगेट गेट, और ये जो येलो वाला है इसको बुलाया जाता है इनपुट गेट, और ये जो लास्ट वाला है ना, इस पूरे को बुलाया जाता है आउटपुट गेट। तो ये जितने भी लोगों को परेशानी होती है ना LSTM समझने में, उनको इन्हीं तीनों गेट्स को समझने में परेशानी होती है। बट गेस व्हाट, मैं आपको वन लाइन डिस्क्रिप्शन देता हूँ इन तीनों गेट्स का कि फॉरगेट गेट क्या रोल प्ले करता है, इनपुट गेट क्या रोल प्ले करता है और आउटपुट गेट क्या रोल प्ले करता है। उससे एटलीस्ट आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिलेगी कि ये कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर कर क्या रहा है। सो चलो guys, let me give you a small one line introduction of all these three gates, forget gate, input gate, output gate. मैं इनका detail introduction, like detail description अगले वीडियो में दूंगा पूरा मैथ्स के साथ, बट अभी बस समझो कि ये तीनों गेट्स क्या करते हैं। सबसे पहले let's talk about forget gate.
सो फॉरगेट गेट नाम से भी आपको शायद इसका काम समझ में आ रहा होगा। फॉरगेट गेट क्या करता है कि based on the current input which is this thing and the short term context जो हमारा यहाँ से आ रहा है, इन दोनों के बेसिस पे फॉरगेट गेट डिसाइड करता है कि लॉन्ग टर्म मेमोरी में से किस चीज़ को रिमूव करना है। समझना इस बात को। सो, हम लॉन्ग टर्म मेमोरी में मे बी थाउजेंड को लेके चल रहे थे, हज़ार साल पुरानी कहानी है, प्रतापगढ़ को लेके चल रहे थे और विक्रम को लेके चल रहे थे, हमारे फर्स्ट राजा को। और फिर जैसे ही हमें पता चला करंट इनपुट और शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट के बेसिस पे कि लड़ाई हो रही है और विक्रम मर गया, तो फॉरगेट गेट क्या करेगा? फॉरगेट गेट ही वो बंदा है जो जा करके लॉन्ग टर्म मेमोरी से विक्रम को हटा देगा। बेसिकली अगर इस जगह पे विक्रम चल रहा होगा तो वो हट जाएगा। यही काम होता है फॉरगेट गेट का। Forget gate is the gate which decides based on the correct current input कि लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्या रहेगा और क्या हट जाएगा। ठीक है, now let's move on to the second gate. The second gate is input gate, this one, ये वाला। ठीक है, इनपुट गेट का काम क्या होता है? Input gate based on current input decides कि लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्या ऐड होना चाहिए, क्या नया इंफॉर्मेशन ऐड होना चाहिए। ठीक है, तो जैसे कि विक्रम जूनियर आया तो Vikram junior long term memory में ऐड होना चाहिए। ये काम कौन कर रहा है? इनपुट गेट कर रहा है। ठीक है, forget gate long term memory से चीज़ों को हटा रहा है based on current input. Input gate long term memory से चीज़ों को ऐड कर रहा है बेस्ड ऑन करेक्ट करंट इनपुट। ठीक है, and the third is output gate. Output gate ही वो गेट है जो based on current input decide करता है कि लॉन्ग टर्म मेमोरी में से क्या चीज़ को निकाल करके एज आउटपुट दिखाना है। जब हम final last stage of story पहुंच गए तो अब लास्ट एंडिंग के बेसिस पे और लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर जो है उसके बेसिस पे अब मुझे बताना है कि कहानी अच्छी है या नहीं। तो ये हमारा आउटपुट गेट करके दे रहा है। तो मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। Forget gate long term memory से चीज़ों को हटाता है, input gate long term memory में चीज़ों को ऐड करता है, आउटपुट गेट फाइनली स्टोरी के end as in current input और अभी तक लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्या है उसके बेसिस पे आउटपुट निकाल के देता है। अब ये जो मैंने पूरी चीज़ अभी आपके सामने रखी है ये ऑब्वियसली ओवर सिंप्लीफिकेशन है पूरे आइडिया का, बट ट्रस्ट मी अभी ओवर सिंप्लीफिकेशन ही रिक्वायर्ड है। अगले वीडियो में जब हम लोग इसमें डिटेल में घुसेंगे, मैथ्स देखेंगे, तो आपको सब कुछ समझ में आने लग जाएगा कि ये सारे गेट्स मैथमेटिकली कैसे काम करते हैं, and then you would be able to appreciate the beauty of LSTM। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बताना भूल गया, जो हमारा आउटपुट गेट होता है ना, वो लास्ट में आउटपुट देने के अलावा एक काम और करता है कि वो हर गिवन स्टेज पे शॉर्ट टर्म मेमोरी जो है उसको भी क्रिएट करता है। You can see, I guess दिख भी रहा होगा आपको यहाँ पे कि इससे जो आउटपुट निकल के आ रहा है वही हमारा अगले स्टेज के लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी है। ठीक है, तो लास्ट में जाकर के ये आउटपुट दे रहा है, बट इंटरमीडिएट स्टेजेस में ये आपको short term memory kind of बना के देता है। ठीक है, तो ये हुआ सारा का सारा गेट्स का फंक्शनैलिटी। तो अब एक काम करते हैं, समराइज कर लेते हैं पूरे के पूरे वीडियो को हम लोग समराइज कर लेते हैं। अगर आप मुझसे पूछो ना कि LSTM क्या है, तो मैं अपने हिसाब से एक सिंप्लीफाइड वर्जन में आपको बोलूँगा कि LSTM को आप एक कंप्यूटर की तरह ले सकते हो। याद है बचपन में हमें एक फ्लो डायग्राम पढ़ाया जाता था कि computer is basically, uh, this thing जिसमें you provide some input and it does some sort of processing and it gives you some output. ये डेफिनेशन एक्चुअली LSTM पे भी अप्लाई कर सकती है, अप्लाई हो सकती है कि यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि आप कुछ इनपुट दे रहे हो, अंदर कुछ प्रोसेसिंग हो रहा है और फिर कुछ आउटपुट हमें मिल रहा है। सो, पहले मैं आपको इनपुट और आउटपुट बताता हूँ। अगर आप इनपुट की बात करो तो आप तीन इनपुट देते हो। सो, अगर ये time equal to let's say T है, तो आप इनपुट में सबसे पहले देते हो लॉन्ग टर्म मेमोरी पिछले वाले टाइम स्टेप का, which is T minus one. इसको सी से रिप्रेजेंट किया जाता है और सेल स्टेट बोला जाता है, मैंने बताया भी था। और दूसरी चीज़ जो आप इनपुट में देते हो वो होता है H T minus one. T minus one पे आपका short term memory, this is long term memory at T minus one, this is short term memory as T minus one. और साथ ही साथ आप इनपुट में करंट वर्ड देते हो इस मोमेंट पे एक्स टी। तो इनपुट में आप तीन चीज़ें दे रहे हो, पिछले टाइम स्टेप का लॉन्ग, लॉन्ग टर्म मेमोरी, पिछले टाइम स्टेप का शॉर्ट टर्म मेमोरी और इस टाइम स्टेप का इनपुट एक्स टी। कुछ प्रोसेसिंग होता है और आउटपुट में आपको दो चीज़ें मिलती हैं। जो आपका अगला स्टेट है उसके लिए C T as in long term memory और जो अगला स्टेट है उसके लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी। ये दो चीज़ें आपको मिलती हैं, ठीक है। तीन इनपुट दिया, दो आउटपुट रिसीव किया, ठीक है। ये जो आपको एच टी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये और ये एक्चुअली सेम चीज़ है। तो ऐसा लग रहा होगा कि तीन चीज़ें मिल रही हैं, बट मिलती दो ही चीज़ें हैं, ठीक है। अब अंदर क्या होता है, अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। First, you update the long term memory, इसको आप अपडेट करते हो। अपडेट का मतलब पुरानी चीज़ें हटाते हो, नई चीज़ें ऐड करते हो। And second, you create short term memory which is this thing for the next stage. यही दो चीज़ें होती हैं। So that's it, this is the summary. यही पढ़ा हमने पूरे वीडियो में। एक LSTM सेल के अंदर आप इनपुट में तीन चीज़ें देते हो, वो आपको पलट के दो चीज़ें देता है और अंदर दो चीज़ें हो रही होती हैं। पहला, आपका लॉन्ग टर्म मेमोरी अपडेट हो रही होती है और अगले स्टेट के लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी क्रिएट हो रही होती है। And that's the summary of it. अब हम क्या करने वाले हैं, अगले वीडियो में जहाँ पे हम हाउ पढ़ेंगे, मैं आपको ये आर्किटेक्चर पूरा खोल करके समझाऊंगा, इसके पीछे का मैथ्स, ये सारे के सारे ऑपरेशंस क्या हैं, ये सिग्मॉइड, ये टैन एच, ये रेड कलर के सिंबल्स क्या हैं, ये सब हम लोग समझेंगे। बट आई रियली होप इस वीडियो को देखने के बाद एटलीस्ट आपको व्हाट समझ में आ गया कि LSTM क्या है, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया please press the like button, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।